Hello friends, welcome to Zone Tech Digital. देखिए, आज के इस वीडियो सेशन में हम एक ऐसा एनालिसिस लेके आए हैं जो आपके एग्जाम में बहुत काम आने वाला है। और आज का जो एनालिसिस है मेरा वो है सर्वेइंग सब्जेक्ट से रिलेटेड 2004 से लेके 2020 तक के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं SSC JE के पेपर में, उनमें ये बताना है कि आपको किस टॉपिक से कितने सब्जेक्ट, कितने, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आए, पर्टिकुलर ईयर में टोटल कितने आए हुए हैं और उनमें से कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है और आपको उस पर ज़्यादा फोकस करना है। देखिए, आज का जो मेन कंसर्न है हमारा वो है chapter wise analysis in depth. Chapter wise analysis, ठीक है, ना कि सब्जेक्ट वाइज। हमारा जो मेन कंसर्न रहेगा वो चैप्टर वाइज एनालिसिस के लिए रहेगा। सेकंड कंसर्न है टॉपिक वाइज एनालिसिस। चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं उन पर भी हम डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट है उस चैप्टर और उस टॉपिक का कंक्लूजन। कंक्लूजन क्या है, आपको किन-किन बातों पर ध्यान देना है, किन-किन क्वेश्चंस पे फोकस करना है, न्यूमेरिकल अप्रोच किन, किस तरह के क्वेश्चंस पे रखनी है, थियोरेटिकल और डेटा। इस तरह से हमने इसको कैटेगराइज किया है। जो सब्जेक्ट है उसमें आपको पता है सर्वे में इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इंस्ट्रूमेंट्स से प्रोसीजर हैं, प्रोसीजर से कुछ फंडामेंटल से आपसे न्यूमेरिकल बनेंगे और कुछ डेटा गिवन होगा। तो इस तरह से मैंने इसका स्ट्रक्चर तैयार किया है यहाँ पर। नाउ इसके अलावा आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकते हैं विद द प्रोग्राम BCTQ, जो कि आपको पता है zone tech का रनिंग प्रोग्राम है, build your custom concept through the questions. तो चलिए देखो, यहाँ पर सर्वेइंग से, सर्वेइंग से 2004 से लेके 2020 तक SSC JE में chapter number 1 fundamental of surveying से 36 क्वेश्चन आए हुए हैं। कितने क्वेश्चन हैं? 36 क्वेश्चन। मैंने यहाँ पर चैप्टर्स को 11 चैप्टर्स में कैटेगराइज किया है, 10 टू 11। तो चैप्टर 1 जो है फंडामेंटल ऑफ सर्वेइंग, इसमें 2004 से 2020 तक 36 क्वेश्चन आए हैं। इसी तरीके से चैप्टर नंबर 2 लीनियर मेजरमेंट, तो लीनियर मेजरमेंट में यहाँ से 83 क्वेश्चंस आए हैं। देखिए यहाँ आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन से चैप्टर का वेटेज कितना ज्यादा है। इसी तरीके से chapter 3 that is the compass surveying, और इसमें से 60 क्वेश्चन आए हुए हैं। Now theodolite and tachometer, इसमें मोस्ट ऑफ क्वेश्चन की बात करूं तो थियोडोलाइट ऑफ थियोडोलाइट से हैं, और total number of question from 2004 to 2020, these are the 38 numbers, 38 question यहां से आए हुए हैं। ट्रावर्सिंग से 17 क्वेश्चन आए हैं इतने सालों में।
लेवलिंग में से बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है। 70 क्वेश्चन आपके 2004 से 2020 तक लेवलिंग से आए हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट चैप्टर जो है आपके वो है कर्व। कर्व से यहाँ 9 क्वेश्चन देखने को मिले हैं 2004 से 2020 तक। Area volume measurement, measurement of area and volume, यहाँ से कुछ न्यूमेरिकल कुछ फॉर्मूले आपको देखने को मिलेंगे और इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो 27 है। Similarly chapter number 9 that is the plane table surveying और यहां से क्वेश्चन है 22, ठीक है। नाउ कंटूरिंग एक छोटा सा चैप्टर है बट काफी इंपॉर्टेंट है और एक क्वेश्चन यहां से डेफिनेटली आपसे पूछा जाएगा, प्रॉपर्टीज ऑफ कंटूर से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहां से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं 21। And last one is miscellaneous. इसमें मैंने जीपीएस, रिमोट सेंसिंग और टोटल स्टेशन या इसके अलावा और भी कोई टॉपिक है तो उसको इंक्लूड किया है। और 2004 से 2020 तक रिसेंट ईयर्स में ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिले हैं। जब 2004 तक की बात करें हम, 2004 से 10 तक, वहां तक कोई आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलता है, बट 20 के जो एरा है, रिसेंट ईयर्स हैं, उनमें ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए, ये था एक ओवरऑल एनालिसिस जिसमें मैंने बताया कि सर्वेइंग के किस किस चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चन 2004 से लेकर 2020 तक आपको देखने को मिले हैं। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, हर बार क्वेश्चन आएगा। और यहाँ हम इसके सब्जेक्ट के वेटेज की बात करें तो 10 टू 12% वेटेज है इसका SSC JE में, तो काफी बड़ा वेटेज है क्योंकि आपको पता है कंपटीशन इस लेवल का है कि बच्चे पॉइंट फ्रैक्शन ऑफ मार्क्स में रह जाते हैं। तो इसलिए आपको हर एक पॉइंट पर फोकस करना है, हर एक क्वेश्चन पे फोकस करना है, क्योंकि बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है। तो चलिए, जो हमारा एनालिसिस है वो ये कहता है chapter number 1 fundamental of surveying से क्वेश्चन आए हैं आपके यहां पर 2004 में 0, 5 में 0, 6 में 0, देन 7 में 1, 8 में 0, 9 में 1, 10 में 0, 11 में 0, 12 में 2। अब देखिए यहाँ थोड़ा थोड़ा यहाँ नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस हैं वो बढ़ने लग जाएंगे। 13 में 1, 14 में 4, 15 में फिर 0 हुआ, लेकिन 16 में 8, 17 में 13, 18 में 2, 19 में 2 एंड 20 में 2। एक्चुअली आपको पता है कि कुछ ईयर्स में नंबर ऑफ शिफ्ट्स में भी पेपर हुआ है, तो वहां पर शिफ्ट को इंक्लूड करते हुए नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़े, ना कि, कि एक सिंगल पेपर में क्वेश्चन नहीं आए 13 और जिस तरह से आप 8 देख रहे हैं, यहाँ नंबर ऑफ शिफ्ट से क्वेश्चन मतलब नंबर ऑफ शिफ्ट्स में पेपर कंडक्ट हुआ था, तो वैसे इसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़े हैं। अब अगर हम इसके कंक्लूजन की बात करें, हमने चैप्टर की बात की, चैप्टर्स हमने सब्जेक्ट की बात की, सब्जेक्ट में चैप्टर्स की बात की, और चैप्टर्स में भी अब हम टॉपिक की बात करें, मतलब कंक्लूजन की बात करें, तो इस चैप्टर में आपके कौन-कौन से टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो देखिए classification of survey, classification of survey में बहुत इंपॉर्टेंट है और कई तरीके से आपकी डेफिनेशंस बनती हैं यहाँ पर। जियोडेटिक सर्वे और प्लेन सर्वे में काफ़ी कंपैरिजन किया जाता है, तो वहाँ से डेटाबेस भी पूछा जाता है। तो कंक्लूजन में मैं यही कहूँगा कि आपको क्लासिफिकेशन पढ़ के जाना है बहुत अच्छे से, जिसमें आपको जियोडेटिक और प्लेन सर्वे को बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में पढ़ना है। उसी के साथ साथ इंजीनियरिंग स्केल और आरएफ रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के बीच में भी कई सारे न्यूमेरिकल्स बन जाते हैं आपस में कन्वर्जन करने के। इंजीनियर्स स्केल से आपको आरएफ कन्वर्ट करना है, आरएफ से इंजीनियर्स स्केल में, वहां से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। वर्नियर स्केल की फुल डिटेल आपको पढ़ के जानी है कि वर्नियर स्केल क्या होता है, कैसे बना होता है और कितने तरह के वर्नियर होते हैं, लीस्ट काउंट कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसके बारे में फुल डिटेल में आपको पढ़ के जाना है। और कुछ डेटाबेस क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं आपसे। इसके अलावा principle of survey, principle of survey से भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। एक सिंपल सा प्रिंसिपल है working from whole to part, और दूसरा जो फर्स्ट प्रिंसिपल है वो ये कहता है कि किसी एक पॉइंट को लोकेट करने के लिए आपके पास एटलीस्ट दो मेजरमेंट्स होने चाहिए। तो ये दो प्रिंसिपल पे फोकस करके जाना है। ये अडॉप्ट क्यों किया है, पहली बात तो प्रिंसिपल होता क्या है और क्यों अडॉप्ट किया है, ये दो क्वेश्चंस के आंसर आपको करके जाने हैं। तो ये चैप्टर आपका ओवरऑल कवर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की अगर हम बात करें, that is the linear measurement. तो लीनियर मेजरमेंट की अगर हम बात करें तो 2004 में यहां से टू क्वेश्चंस आए हैं, फाइव में जीरो, सिक्स में जीरो, सेवन में जीरो, एट में टू, नाइन में वन, टेन में टू, इलेवन में टू, ट्वेल्व में वन, थर्टीन में थ्री, फोर्टीन में टू, फिफ्टीन में फाइव, सिक्सटीन में देखिए यहाँ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं तो नंबर ऑफ शिफ्ट्स की वजह से हैं, फोर्टीन, सिक्स, देन नाइनटीन में सेवन एंड ट्वेंटी में सिक्स। अगर हम इसके टॉपिक की बात करें कि टॉपिक में कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक चैप्टर में लीनियर मेजरमेंट्स में से आपको क्या पढ़ना चाहिए, तो इसके लिए आपके पास कई सारे टॉपिक्स हो सकते हैं, जैसे बेसिक डेफिनेशंस, बहुत सारी डेफिनेशंस हैं, बेसिक डेफिनेशंस, ठीक है, बेसिक डेफिनेशंस पे फोकस करना है। देन आपके यहाँ पर बेसिक डेफिनेशंस के अलावा आपको यहाँ पर चेन और टेप, चेन और टेप की फुल डिटेल पढ़ के जानी है, फुल डिटेल्स, ठीक है, चेन और टेप की आपको यहाँ फुल डिटेल पढ़नी है। देन ऑफसेट, ऑफसेट बहुत इंपॉर्टेंट है, परपेंडिकुलर ऑफसेट्स के लिए राइट एंगल सेट आउट करने के लिए, Right angle, right angle set out करने के लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, cross staff, optical square, prism square और इस तरह के कुछ इंस्ट्रूमेंट है, लाइन रेंजर। तो ये आपसे पूछे जा सकते हैं, इनके बारे में आपको डिटेल में पढ़ के जाना है। देन ऑफसेट की इंपॉर्टेंस ही क्या है, लिमिटिंग लेंथ ऑफ ऑफसेट क्या होता है, ये सब कुछ आपसे पूछा जा सकता है। और एक इस लीनियर मेजरमेंट का one of the most important जो टॉपिक है that is the correction, tape corrections, corrections and error, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यहां से डेफिनेटली क्वेश्चन बनता है। न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी पूछ सकता है, थियोरेटिकल प्रॉब्लम भी पूछ सकता है, किसी भी की तरह का क्वेश्चन आपसे यहां से पूछा जा सकता है। चलिए, तो इस तरह से ये इसका कंक्लूजन है इस टॉपिक का, और आई होप कि इन सारे टॉपिक्स पर आप अच्छे से प्रेशर देके पढ़ाई कर रहे होंगे, जिससे आपके क्वेश्चंस जो ब-, जो हैं वो बन रहे होंगे और आप एग्जाम में भी इनको करेक्ट करके आएंगे। नाउ नेक्स्ट जो चैप्टर है दैट इज कंपास सर्वे। देखिए कंपास सर्वे की अगर हम बात करें तो जैसा आपको टेबल में नजर आ रहा है, 4 में 0 है और 5 में 4, 6 में 0, 7 में 0, 8 में 0, 9 में 1, 10 में 0, 11 में 2 और 12 में 13, अ, 13 में 6, 14 2, 15 2, 16 8, 17 में 14 है, 18 में, अ, 3 है, 19 में 11 और 20 में 4। तो जैसा आपको नजर आ रहा है यहां पर कि यहां से भी फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर हम 2012 के बाद की बात करें तो कंटिन्यूअस क्वेश्चन आ रहे हैं यहां से, तो ऐसा नहीं है कि आपको इसमें से किसी भी पॉइंट को छोड़ के जाना है, बट यहां से कंटिन्यूअसली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मेन बात है कि किन-किन टॉपिक्स पे आपको फोकस करना है। तो देखिए अगर हम यहां पर बात करें तो पहली बात तो बेसिक डेफिनेशन, किसी भी चैप्टर की अगर आप बात करोगे तो वहां बेसिक डेफिनेशंस तो आपको आनी चाहिए, और कंपास में कई सारी बेसिक डेफिनेशन है। तो पहली बात तो आपको बेसिक डेफिनेशन आनी चाहिए। उसके बाद में कंपास जितने भी तरह के हैं उनकी डिटेल्स, ठीक है। इसके बाद में क्योंकि बेसिक डेफिनेशन में आपका बहुत कुछ इंक्लूड हो जाएगा, जैसे बियरिंग क्या होती है, मेरिडियन क्या होती है, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन क्या होता है, डिप क्या होता है, फिर isogonic line, agonic line, isoclinic line, aclinic line, isophotes, इस तरह से बहुत सारी डेफिनेशंस हैं। न्यूमेरिकल अप्रोच की बात करें तो फोर बियरिंग और बैक बियरिंग, फोर बियरिंग और बैक बियरिंग वाले न्यूमेरिकल्स पे फोकस करना है। इसके बाद मैग्नेटिक डिक्लिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन पे आपको फोकस करना है। और स्पेशली सन से रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं, सन की ट्रू बियरिंग, मैग्नेटिक बियरिंग और मैग्नेटिक डिक्लिनेशन का जो रिलेशन है, वहां से जो क्वेश्चन आते हैं उन पर आपको फोकस करना है। सिमिलरली यहां पर होल सर्कल बियरिंग से क्वाड्रेंटल बियरिंग और क्वाड्रेंटल बियरिंग से होल सर्कल बियरिंग के जो कन्वर्जन वाले क्वेश्चन हैं वो भी यहां से आपसे पूछे जा सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और मैं कह सकता हूं यहां से कि कुछ बियरिंग्स देकर एंगल्स मेजर करवाता है और ये क्वेश्चन भी डेफिनेटली पूछा जाता है, तो इसको भी अच्छे से प्रैक्टिस करें इस तरह के न्यूमेरिकल्स को, तब जाके ये आपका जो टॉपिक है वो कवर हो जाएगा और आप, अ, मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे without any, uh, mistake error. Now next जो कंसर्न है वो है थियोडोलाइट एंड टैक्योमीटर। देखिए दोनों को कंबाइंड किया है, टैक्योमेट्री और थियोडोलाइट को कंबाइंड किया है और मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस जो है वो थियोडोलाइट से हैं। टैक्योमीटर का बहुत कन्फाइंड सिलेबस है, तो देखेंगे एक बार 2004 में 1, 5 में 1, 6 में 0, 7 में 0, 8 में 0, 9 में 0, 10 में 3, 11 में 2, 12 में 3, 13 में 0, 14 में 2, 15 में 0, 16 में 3, 17 में 15, 18 में 3, 19 में 3 एंड 20 में 2। तो यहां से इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। तो चलिए इसके कंक्लूजन की बात करते हैं और कंक्लूजन में बेसिकली आपको थियोडोलाइट की अगर हम बात करें तो थियोडोलाइट में थियोडोलाइट के जो एसेंशियल पार्ट्स हैं वो पार्ट्स की फुल डिटेल आपको पता होनी चाहिए, फुल डिटेल आपको मालूम होनी चाहिए यहां पर फुल डिटेल। दूसरी बात, बेसिक टर्मिनोलॉजी जो है, बेसिक डेफिनेशन, स्विंगिंग क्या होता है, ट्रांजिटिंग क्या होता है, प्लंजिंग रिवर्सिंग का कोई और दूसरा नाम तो नहीं है, face left face right, inverted condition, normal condition, ये जो बेसिक डेफिनेशंस हैं ये आपको पता होनी चाहिए। तो बेसिक डेफिनेशंस। Then इसके बाद में थियोडोलाइट के कुछ फंडामेंटल लाइंस हैं। आजकल ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं, फंडामेंटल लाइंस के बीच में क्या रिलेशन होता है, रिलेशन, ठीक है। इसको हम दूसरे तरीके से देखें तो permanent adjustment, permanent adjustment of theodolite, ठीक है। इनमें ये बताया गया कि किन किन के बीच में क्या क्या रिलेशन होना चाहिए और परमानेंट एडजस्टमेंट क्या होता है, ठीक है। दूसरी बात, इस परमानेंट एडजस्टमेंट में हम कुछ टेस्ट भी कंडक्ट करते हैं, जैसे स्पायर टेस्ट है, एजीमट टेस्ट है, वर्टिकल आर्क टेस्ट है। तो इन टेस्ट के बारे में पढ़ के जाना क्योंकि पूछा जा सकता है। फॉर एग्जांपल स्पायर टेस्ट क्यों कंडक्ट किया जाता है, तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस और वर्टिकल एक्सिस के बीच में जो नॉन परपेंडिकुलरिटी की वजह से जो एरर डेवलप होती है उसको रिमूव करने के लिए। ये बेसिक है किसके साथ, थियोडोलाइट के साथ में। थियोडोलाइट में दो मेथड्स आ जाते हैं आपके, फास्ट निडल मेथड और लूज निडल मेथड, उनको भी पढ़ के जाना है क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, बहुत छोटी छोटी सी डेफिनेशन है। टैक्योमीटर की अगर हम बात करें Tachometer basically क्या होता है? तो टैक्योमीटर की इंफॉर्मेशन, स्टेडिया डायफ्राम क्या होता है, स्टेडिया डायफ्राम, ठीक है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो है इसके कांस्टेंट। कांस्टेंट इसमें एडिटिव कांस्टेंट जो होता है वो F प्लस D होता है और मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट जो होता है वो आपका होता है F अपॉन I। बस इनके बारे में जान के जाना है। हालांकि मैं बता देता हूं, एडिटिव कांस्टेंट जो है एनालिटिकल टेलीस्कोप के लिए जीरो होता है और मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट होता है हंड्रेड। ये वैल्यूज आपको याद रखनी है। टैक्योमीटर में इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। बाकी, अ, फॉर्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल भी यहाँ से पूछा जा सकता है। Now next जो कंसर्न है वो है ट्रेवर्सिंग। देखिए ट्रेवर्सिंग भी काफी इंपॉर्टेंट एक चैप्टर है और यहाँ से फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो 2004 में 0 0 0, then 2, फिर 0 0, ठीक है। लेकिन आप रिसेंट में बात करोगे 16 से, तो 16 में 2, 17 में 4, 18 में 0, एक एक क्वेश्चन यहां से आता है, 3 एंड 20 में 3। अब देखिए इसके अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात की जाए तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में यहां पर मेन जो टॉपिक्स हैं आपके वो हैं properties of traverse, properties of traverse. अब चाहे वो क्लोज ट्रेवर्स हो चाहे वो लिंक ट्रेवर्स हो, ट्रेवर्स की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं वो आपको पढ़ के जानी है। इसके बाद में लैटिट्यूड एंड डिपार्चर के questions, numerical problem. Latitude and departure क्या होता है, इनकी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स क्या, क्या होती हैं। क्लोजिंग एरर, क्लोजिंग एरर क्या होती है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस क्या होते हैं, और एक adjustment, adjustment of close traverse, close traverse. और इसमें कुछ मेथड्स हैं, कुछ मेथड्स हैं, जैसे आपका ट्रा-, अ, बोडिच मेथड है, Bowditch method, transit method, axis method. तो ये मेथड जो हैं, जितने भी मेथड्स आप पढ़ते हैं एडजस्टमेंट ऑफ ट्रेवर्स में, इसमें, अ, ये पूछा जा सकता है कि कौन सा मेथड कब सूटेबल है, कब अप्लाई करना चाहिए, इनके दूसरे नाम क्या हैं, इनके इंपॉर्टेंट कंसर्न क्या है। जैसे बोडिच मेथड में एक सवाल पूछा जा सकता है कि भाई एंगुलर मेजरमेंट जो होते हैं वो किसके प्रोपोर्शनल होते हैं, लीनियर मेजरमेंट वो किसके प्रोपोर्शनल होते हैं, ऐसा अज्यूम किया जाता है। तो एंगुलर मेजर, मेजरमेंट्स जो होते हैं these are the inversely proportional to root L, और लीनियर मेजरमेंट होते हैं these are the proportional to root L. ये अजम्पशन यूज किया जाता है किसमें, बोडिस मेथड में। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं, ये फैक्चुअल डेटाबेस क्वेश्चन है, तो ये भी आपको पढ़ के जाने हैं। और एक इंपॉर्टेंट कंसर्न यहाँ पर एडजस्ट, अ, ट्रेवर्स में ये है बियरिंग करेक्शन का question. Bearing correction, local attraction अगर है, ये कंपास में भी पूछा जा सकता है, यहाँ भी पूछा जा सकता है। तो एडजस्टमेंट ऑफ ट्रेवर्स में ही आ जाएगा बियरिंग करेक्शन। तो इस तरह से हम ट्रेवर्स में स्टडी कर सकते हैं। लेवलिंग बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, और यहाँ से डेफिनेटली ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो लेवलिंग से हर बार क्वेश्चन देखने को मिला। देखो 4 में 1, देन 5 6 0 7 0, 8 में 2, 9 में 2, 10 में 2, 11 में 2, 12 में 0, 13 में 1, 14 में 2, 15 में 1, 16 में 15, 17 में 25, 18 में 6, 7, 1। तो डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन आता है। अब इसमें पढ़ना क्या है आपको, देखो लेवलिंग में, लेवलिंग में बेसिक डेफिनेशंस पढ़नी है आपको। डेफिनेशंस, कितने तरह की लेवलिंग्स होती हैं, तो लेवलिंग टाइप, बेसिक डेफिनेशन में जैसे बेंचमार्क क्या होता है, आरएल क्या होता है, डेटम क्या होता है, मीन सी लेवल क्या होता है, इसके अलावा, अ, बैक साइड क्या होती है, फोर साइड, इंटरमीडिएट साइट्स, इस तरह से छोटी-छोटी डेफिनेशंस आपको पढ़ के जानी है। टाइप ऑफ लेवलिंग में जैसे डायरेक्ट लेवलिंग क्या है, इनडायरेक्ट लेवलिंग क्या है, profile levelling, cross sectional levelling, reciprocal levelling, ये इस तरह की छोटी-छोटी डेफिनेशंस हैं जो आपको पढ़ के जानी है। Then height of instrument method and rise and fall method, इन दोनों में कंपैरिजन भी पढ़ना है कि कौन सा लेबोरियस है, कौन सा टीडियस है। तो राइज एंड फॉल मेथड जो है वो ज़्यादा टीडियस है। Rise and fall method intermediate sites पे चेक भी प्रोवाइड करता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनके अलावा कंपैरिजन पढ़ने के अलावा इन पे न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस भी करके जानी है, न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस भी करके जानी है। तो ये तो basic height of instrument method and rise and fall method. इसके अलावा रेसिप्रोकल लेवलिंग, रेसिप्रोकल लेवलिंग काफी इंपॉर्टेंट है। And last one, one of the most important, curvature correction, refraction correction और कर्वेचर करेक्शन की पूरी डिटेल, फुल डिटेल आपको पढ़ के जानी है, effect of curvature and refraction, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस यहां से बहुत ज्यादा बन जाते हैं। तो ये इस तरह से लेवलिंग का क्या है, कंक्लूजन है, और इसको अच्छे से पढ़ के जाना है आपको। चलिए नेक्स्ट चैप्टर जो है दैट इज कर्व। देखिए कर्व में से इतने ज्यादा फ्रीक्वेंट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, अ, 12 तक 0 है, 13 तक 0 हो गया, 14 में 1 आया है, 17 में 6, 16 में 1, देन 1 1। तो यहां से क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो हम यहां कह सकते हैं कि जब, अ, सिंपल सर्कुलर जो कर्व होता है, Simple circular curve की आपको फुल डिटेल पढ़ के जानी है क्योंकि इसमें कुछ डेफिनेशंस हैं और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। डेफिनेशंस जैसे लेंथ ऑफ कॉर्ड क्या होती है, initial tangent point, forward point, length of tangency, intersection angle, length of long chord, apex, इस तरह से, और numerical practice. Simple circular curve और बेसिक टाइप्स ऑफ कर्व भी कुछ डेफिनेशंस हैं, जैसे रिवर्स कर्व क्या होता है, compound curve, combined curve, transition curve, simple circular curve, ये भी आपसे कुछ डेफिनेशंस पूछ सकता है, बट मोस्ट ऑफ क्वेश्चन यहीं से आते हैं, सिंपल सर्कुलर कर्व की जो डेफिनेशंस और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। Now measurement of area and volume, देखो measurement of area and volume में 11 तक तो जीरो है, लेकिन उसके बाद में 2012 के बाद में एक एक दो दो क्वेश्चन की यहाँ फ्रीक्वेंसी बनी रहती है, जैसा आपको टेबल में दिखाई दे रहा है। अब अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर कुछ मेथड्स हैं, जैसे मिड ऑर्डिनेट मेथड हो गया, ट्रेपेजॉइडल मेथड हो गया, average ordinate method, Simpson one third method. तो इन मेथड से रिलेटेड एक तो आपको फॉर्मूले, फॉर्मूले याद करके जाने हैं और उसके अलावा आपको इनकी न्यूमेरिकल कल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके जाना है, यही इंपॉर्टेंट है और कुछ ज्यादा डिटेल नहीं पूछेगा। एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि ट्रेपेजॉइडल फॉर्मूला और सिम्पसन वन थर्ड फॉर्मूला, इन दोनों का आपस में कंपैरिजन करवा सकता है। तो ट्रेपेजॉइडल फॉर्मूला और सिम्पसन वन थर्ड में बात की जाए तो सिम्पसन वन थर्ड जो है वो हाईली एक्यूरेट है। इसमें जो प्रोफाइल का अजम्पशन होता है वो पैराबोलिक होता है, जबकि ट्रेपेजॉइडल में कैसा होता है, लीनियर होता है। बाकी इसमें कुछ फॉर्मूले और न्यूमेरिकल की बातें करेगा और वहीं से क्वेश्चन पूछेगा। Now plane table survey, plane table survey की बात करें तो यहां से फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर बार एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, बट एक क्वेश्चन हम मान सकते हैं। इसका जो फ्रीक्वेंसी है ईयर वाइज वो आपको टेबल में नजर आ रही है। तो 11, 4 में 2, 5 में 0, 6 में 0, 7 में 0, 8 में 1, 9 में 1, 10 में 1, 11 में 1, 12 में 1, 13 में 0, 14 में 3, 15 में 0, 16 में 1, 17 में 18, 18 में 0, 19 में 2 और 20 में 1। इस तरह से क्वेश्चंस आए हुए हैं। अगर हम प्लेन टेबल सर्वे की बात करें तो यहां से बेसिक डेफिनेशंस पूछी जा सकती हैं। प्लेन टेबल सर्वे की डेफिनेशंस, डेफिनेशन के बाद में इंस्ट्रूमेंट यूज्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। Instrument used in plane table, जैसे एलिडेड क्या होता है, प्लम्बिंग फॉर्क क्या होता है, स्प्रिट लेवल क्या है और ट्रफ कंपास क्या है, ये कुछ इंस्ट्रूमेंट यहाँ यूज होते हैं तो उनके बारे में पूछा जा सकता है। इसके बाद में मेथड्स बहुत इंपॉर्टेंट है।
मेथड्स और उन मेथड्स के मेथड्स। तो जैसे यहां पर, अच्छा इसमें एक और इंपॉर्टेंट कंसर्न है, इसका टेम्परेरी एडजस्टमेंट। टेम्परेरी एडजस्टमेंट जितने भी इंस्ट्रूमेंट है सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट में, उनमें सबसे पहले हम करते हैं सेंटरिंग, बट इसमें सबसे पहले हम करते हैं लेवलिंग, then centering और उसके बाद में ओरिएंटेशन थर्ड। तो ये सेंटरिंग क्या होती है, लेवलिंग क्या होती है, ओरिएंटेशन क्या होता है, ये भी सब पढ़ के जाना है। और मेथड्स, मेथड्स में जैसे रेडिएशन मेथड क्या होता है, इंटरसेक्शन मेथड क्या होता है, कब इनको अडॉप्ट किया जाता है, रिसेक्शन मेथड और उसके बाद ट्रेवर्सिंग। तो यहाँ से ये चार जो मेथड है, इन चारों मेथड को फुल डिटेल में पढ़ के जाना है, इनकी सूटेबिलिटी चेक करके जानी है, कंपैरिजन पढ़ के जाना है कि इन चारों में कंपैरिजन क्या है। और फिर हम आगे जब चलेंगे तो टू पॉइंट प्रॉब्लम और थ्री पॉइंट प्रॉब्लम भी आएंगी आपकी रिसेक्शन में, और उनके भी कुछ मेथड्स हैं तो उनको भी आपको पढ़ के जाना है। ये था overall view of plane table. Now contouring, बहुत छोटा सा टॉपिक बट हर बार क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। वेटेज जो है 10 से 12% है ओवरऑल सर्वे का, तो एक दो एक क्वेश्चन आपको यहां से देखने को मिल जाते हैं हर बार। और इसको हम कंटूरिंग को हम लेवलिंग के साथ में भी एसोसिएट कर सकते हैं, बट आप अगर देखोगे 2012 के बाद में तो देखो यहाँ 13 में 1, 14 में 1, 15 में 0, 7 में 6, 16 में 7, 17 में 6, 18 में 1, 19 में 2 और 20 में 0। बाकी इससे ऊपर वाला जो एनालिसिस है वो आपके सामने है और बहुत ही कम क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं। और केवल और केवल एक ही टॉपिक है जहां से यहाँ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो है प्रॉपर्टीज ऑफ, प्रॉपर्टीज ऑफ कंटूर और मेथड्स, मेथड्स ऑफ कंटूरिंग। इन दो पॉइंट से, दो टॉपिक से ही क्वेश्चन बनते हैं और फ्रीक्वेंटली सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो प्रॉपर्टीज से, कि हिल को कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा, डिप्रेशन को, कंटूर लाइन किस केस में इंटरसेक्ट करती हैं, ओवरहैंगिंग क्लिफ के केस में किस तरह का कंटूर बनेगा, इस तरह से आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। चलिए, and the last concern is miscellaneous. Miscellaneous से बहुत कम क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। इवन आप 2014 तक देखोगे तो जीरो है, उसके बाद में 15 में 1, 16 में 0, 17 में 1, 18 में 1, 19 में 4 और 20 में 0। इस तरह से यहां से कुछ क्वेश्चंस की फ्रीक्वेंसी रही है। बट देखो ऐसा नहीं है कि आपको यहां अवॉइड ही करना है, क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, इनकी प्रैक्टिस आप लगातार करते रहिए। और यहाँ जो मैंने टॉपिक्स इंक्लूड किए हैं जैसे जीपीएस है, रिमोट सेंसिंग है, टोटल स्टेशन सर्वे है, उनसे कोई एक आध क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए और बहुत सेलेक्टेड क्वेश्चन है। तो बीसीटीक्यू प्रोग्राम के साथ बने रहिए। zone tech के बीसीटीक्यू प्रोग्राम लॉन्च हो चुका है जिसमें लगातार वीडियोस अपलोड हो रही हैं और वहां से आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं कि फिर पिछले पेपर्स में किस तरह के क्वेश्चन आए हैं, और उन क्वेश्चन से आइडिया भी आप लगा सकते हैं कि इसी तरह के क्वेश्चन आपसे फ्रीक्वेंटली पूछे जाएंगे तो हमें इस तरह की तैयारी करनी है। ठीक है, तो this is all about this video session. Thank you so much.